सो गाइज, ये जो 30 डेज TRADING CHALLENGE है, ये 30 डेज TRADING CHALLENGE में आपको बहुत कुछ सीखने के लिए मिलेगा, आपको सीखने के साथ साथ मेरे को भी बहुत कुछ सीखने के लिए मिलेगा। क्योंकि इसमें क्या होगा ना, पर डे मैं जो भी ट्रेड लूँगा एज पर माय एनालिसिस में जो ट्रेड लूँगा, फास्ट ट्रेड जो है मेरा जो फ्री का Telegram ग्रुप है उसमें मैं शेयर करूँगा। एंड मैं जो ट्रेड लूँगा उसका पीछे क्या रीज़न है, क्यों मैंने ट्रेड लिया, वो भी मैं इसी ग्रुप में, Telegram में हो या यूट्यूब में हो, मैं शेयर करने का कोशिश करूँगा जितना हो सके। ये ट्रेड लेने का पीछे रीज़न क्या था, क्यों मैंने कॉल साइड ट्रेड लिया, क्यों मैंने पुट साइड ट्रेड नहीं लिया, बट क्यों मैंने पुट साइड ट्रेड लिया, क्यों मैंने कॉल साइड ट्रेड नहीं लिया, भाई इस स्टॉक को क्यों मैंने अभी खरीदा, थोड़ी देर पहले क्यों नहीं बोला, क्या रीज़न था, क्यों मैं ये चीज़ कर रहा हूँ, बट क्यों मैं ये ट्रेड ले रहा हूँ, तो उसका पीछे क्या रीज़न है, पूरा डिटेल्स में मैं कोशिश करूँगा वीडियो बना के यूट्यूब में डालने के लिए या Telegram ग्रुप में शेयर करने के लिए। तो अगर आपको TRADING सीखना है ना तो खुद पर सीखो, मतलब किसी के ऊपर डिपेंडेंट मत रहो कि हाँ यहाँ से कुछ ट्रेड आ रहा है उस ट्रेड को लेके मैं प्रॉफिटेबल trader बन जाऊंगा, ऐसा कभी भी पॉसिबल नहीं है। मैं बार-बार एक चीज़ बोलता हूँ, खुद के ऊपर बिलीव रखो, खुद के ऊपर ट्रस्ट करो एंड खुद एनालिसिस करो, तब जाके आप एक प्रॉफिटेबल trader बन पाओगे। अगर प्रॉफिटेबल trader बनना है तो खुद एनालिसिस करना सीखो। जब तक आप ओन एनालिसिस नहीं करोगे तब तक आपको कोई प्रॉफिटेबल trader नहीं बना सकता है। हाँ, मैं मानता हूँ कि एक मेंटर ज़रूरी है, एक trader के लिए एक मेंटर ज़रूरी है, बट मेंटर तो ज़रूरी है, बट ऐसा मेंटर नहीं चाहिए जो आपको बोलेगा कि या banknifty का कॉल बाइंग कर लो, banknifty का पी बाई कर लो। बट अगर कोई मेंटर है वो बोल रहा है कि ये कॉल बाइंग कर लो, ये पुट बाइंग कर लो, उसका पीछे उसका रीजन पूछो, क्यों हमको कॉल बाइंग करना है। एज पर माई एनालिसिस मेरे को लग रहा है कि इधर पी बाई करना है, पी साइड जाना है, मार्केट डाउन आएगा। आपको क्यों लग रहा है कि मार्केट कल साइड जाएगा? कोई भी ग्रुप में आप ज्वाइन करके रखे हो या कोई भी प्रीमियम मेंबरशिप आप लेके रखे हो तो उनको क्वेश्चन करना सीखो। जब तक आप क्वेश्चन नहीं करोगे तब तक आप आगे नहीं बढ़ पाओगे। मैं ऑलवेज बोलता हूँ कि देखो, अगर आप कहीं पर भी ट्रेड कर रहे हो, कोई भी प्लेटफॉर्म में ट्रेड कर रहे हो, कोई प्लेटफॉर्म बुरा, बुरा भला नहीं है, बट आप ओन एनालिसिस करना सीखो, ओन एनालिसिस करना मस्ट है। गाइज एक बात आप लोगों को मैं शेयर कर रहा हूँ, ये 2024 आपका बेस्ट साल होगा, बेस्ट ईयर होगा। यही सोच के, सिर्फ सोचने से नहीं, आपको इसके लिए स्ट्रगल करना पड़ेगा, हार्ड वर्क करना पड़ेगा। देखो तीन रोल मैं आप लोग के साथ शेयर कर रहा हूँ, ये तीन चीज़ आपका माइंड में अभी घुसा लो। अगर आपको परफेक्ट trader बनना है एंड 2024 में आपको अगर बेस्ट बनना है तो ये तीन चीज़ को कंट्रोल करना सीखो। देखो नंबर वन है आपका पेशेंस। एक trader के पास पैसे कुछ हो ना हो, पेशेंस होना ज़रूरी है। आपका पेशेंस को थोड़ा बढ़ाने का कोशिश करो। अगर पेशेंस आपका नहीं हो रहा है, कोई आप ट्रेड ले रहे हो उसमें आप फंस जा रहे हो, आपका इमोशन का आप कंट्रोल नहीं कर पा रहे हो, तो पेशेंस बढ़ाने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, आपको मेडिटेशन करना पड़ेगा। तो मेडिटेशन करने का कोशिश करो एवरी डे।
चाहे वो पाँच मिनट हो चाहे वो दस मिनट हो, थोड़ा सा करने का कोशिश करो जिसमें आपको बहुत इफेक्ट पड़ेगा आपका इमोशन के ऊपर एंड आपका पेशेंस के ऊपर। एंड सेकंड जो रोल है वो डिसिप्लिन। एक trader को डिसिप्लिन होना ज़रूरी है। अगर आप डिसिप्लिन रहोगे तो आप कहाँ पर ट्रेड लोगे, कहाँ पर एंट्री लोगे, कहाँ पर एग्जिस्ट लोगे, ये आपको मतलब आपको बार बार ट्रेड ले रहे हो, एंट्री ले रहे हो, एग्जिस्ट कर रहे हो, एंट्री ले रहे हो, एग्जिस्ट कर रहे हो, ये चीज़ आपको नहीं करना पड़ेगा। अगर आप डिसिप्लिन trader बन जाओगे ना तो आपको कोई नहीं हरा सकता है। तो ऑलवेज कोशिश करना थोड़ा सा डिसिप्लिन, थोड़ा खुद को कंट्रोल करने का सीखो। आप खुद को कंट्रोल करना सीख जाओगे ना तो आपको कोई भी ताकत ऐसा नहीं कि आपको trader बनाने से रुक सकता है। खुद को कंट्रोल करना सीखो। मैं आज इस जगह में आया हूँ, मैं आज ट्रेड कर रहा हूँ, कभी लॉस हो रहा है कभी प्रॉफिट हो रहा है, बट मैं खुद को कंट्रोल कर पा रहा हूँ। मेरे को पता है कि मेरे को कितना लॉस होगा, मेरा कितना लॉस होगा वो मेरे को पता है। तो आपको भी वो चीज़ पता होना चाहिए कितना प्रॉफिट होगा आपको वो पता नहीं है, बट कितना लॉस होगा वो हम लोग का हाथ में है। मैं आपको बार बार रिपीटली एक चीज़ बोलता हूँ, मार्केट के अंदर कितना आपको मार्केट देगा मार्केट को पता नहीं है, बट आप मार्केट को कितना दोगे वो आपको पता है। तो उसी चीज़ को कंट्रोल करना सीखो। उसी चीज़ को अगर कंट्रोल करोगे ना तो आपका सारा चीज़ कंट्रोल हो जाएगा। एंड थर्ड थिंग है जो मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग है वो है रोल, TRADING RULE. TRADING का एक रोल बनाओ जो आपको जैसा सूट कर रहा है, जिस टाइप का आपको लग रहा है कि इस टाइप का रोल बनाएंगे तो मैं TRADING में प्रॉफिटेबल trader बन सकता हूँ। एंड आपका जो वहाँ पर गलती हो रहा है, जो जो आप गलती कर रहे हो उस चीज़ को नोट करके एक रोल बनाओ एंड ये रोल को फॉलो करो। तो ये जो तीनों चीज़ मैं आप लोग के साथ शेयर किया, patience, discipline and TRADING RULE, ये तीन चीज़ अगर आप कंट्रोल कर लोगे ना, आपका हाथों में ले आओगे ना, तो आपको कोई नहीं रोक सकता ये 2024 में trader बनने के लिए। अगर 2024 में आपको सक्सेस होना है तो ये तीन चीज़ को फॉलो करो, ज़्यादा कुछ फॉलो करने का ज़रूरत नहीं है। जितना मेरे से हो सके मैं कोशिश करूँगा आप लोग को सपोर्ट करने के लिए, आप लोग भी सपोर्ट करते रहिए। एंड अगर ये वीडियो आप लोग को अच्छा लगा होगा तो ज़रूर लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए एंड चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.